नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। मेरा नाम है आयुष आनंद। आदिवासी जननायक बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को शहडोल में आयोजित जनजातीय गौरव दिवस में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शामिल होंगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। शहडोल में राज्य स्तरीय कार्यक्रम आयोजित किया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, आपको बता दें कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान में थे, वहां से वे आज शहडोल पहुंचे और अधिकारियों के साथ बैठकर राष्ट्रपति के आगमन की तैयारियों की समीक्षा की, जायजा लिया। मुख्यमंत्री ने बताया कि रविवार को सुबह राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से बात हुई। मैंने उन्हें Madhya Pradesh आने का निमंत्रण दिया। हमारा सौभाग्य है कि उन्होंने इसे स्वीकार किया है। राष्ट्रपति का Madhya Pradesh का प्रथम आगमन हमारे लिए गौरव का विषय है। संपूर्ण Madhya Pradesh राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का स्वागत करता है। और आपको बता दें कि प्रदेश सरकार ने जनजातीय गौरव दिवस से आपको बता दें कि पेसा अधिनियम के अंतर्गत बनाए नियमों को लागू किया जाएगा। इससे उन्यासी आदिवासी विकास खंडों में ग्राम सभा को स्थानीय स्तर पर रोजगार, भूमि प्रबंधन, वन प्रबंधन सहित अन्य क्षेत्रों के अधिकार मिलेंगे। ग्राम सभा ही निर्णय लेगी कि ग्रामीण क्षेत्रों में शहर की नई दुकान खुलेगी या नहीं खुलेगी। भूमि अधिग्रहण के संबंध में भी ग्राम सभा से पहले अनुमति लेनी होगी। जनजातीय गौरव विषय एक बहुत बड़ा विषय है और जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर यह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। कार्यक्रम प्रदेश की सभी पंचायतों में आयोजित किए जाएंगे। आपको बता दें कि ये कार्यक्रम जो होगा वो पूरे प्रदेश भर में होगा। सांस्कृतिक कार्यक्रम इसमें शामिल होंगे। पिछले साल जनजातीय गौरव दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भोपाल में आयोजित कार्यक्रम में शामिल हुए थे और उन्होंने विश्व स्तरीय सुविधाओं से लैस रानी कमलापति स्टेशन का लोकार्पण किया था। बेहद ही दिलचस्प होगा यह देखना कि द्रौपदी मुर्मू पहली बार Madhya Pradesh आएंगी, राष्ट्रपति आएंगी पहली बार Madhya Pradesh में और उनका स्वागत शहडोल में बेहद ही गौरवमय तरीके से किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।